ओम नमो भगवते वास देवाय नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी चैनल भक्ती ज्यान में दोस्तों आज मैं आपको सुरिमद भघवत महा प्राण की कता सुना रहा हूं आप सभी भक्त जन इस कता को सुर्धा पूर्वक मन लगा कर सुने भगवान स्री कृष्ण आप सभी की मनुकामना पूर्ण करेंगे और आप सभी की कैश्टों को हर लेंगे दोस्तों पिछली कता में हमने सुना था भगवान का प्रिकट होकर अधिती को बर देना आज की कता में हम सुनेंगे बामन भगवान का प्रिकट होकर राजा बली की यग साला में पधारना सुकदेव जी कहते हैं परिक्षत इस प्रिकार जब ब्रह्मा जी ने भगवान की सक्ति और लीला की इस्तुति की तब जन्म म्रत्यु रहित भगवान अधिती के सामने प्रकट हुए भगवान के चार बजाएं थी उनमें भे संक गदा कमल और चक्र धारन किये हुए थी कमल के समान कोमल और बड़े बड़े नित्र थी पीत अमबर सोबाय मान हो रहा था बेसोद स्याम वर्ण का सरीर था मकरा करती कुंडलों की कांती से मुख कमल की सोबा और भी उलसित हो र सिर पर किरीट कमर में करदने की लड़ियां और चर्णों में सुन्दर नुपुर जगमगा रहे थी भगवान गले में अपनी स्वरूप भूत बनमाला धारन की हुए थी जिसके चारों और जुंड के जुंड भोरे गुंजार कर रहे थी उनके कंठ में कौस्तों मड़ी भगवान की अंग कांती से प्रजा पती कश्यप जी के घर का अंधकार नश्ट हो गया उस समय दिसाय निर्मल हो गई नदी और सरोबरों का जल स्वच हो गया प्रजा के हिर्दय में आनंद की बाड़ आ गई सब रितुएं एक साथ अपना अपना गुण प्रकट करने लग स्वर्ग लोक अंत्रिक्ष प्रत्वी देवता गौध दुएज और परवत इन सब के हिर्दय में हर्स का संचार हो गया प्रिक्षेत जे समय भागवान ने जन्म ग्रहन किया उस समय चंद्रमा स्रवन नक्षत्र पर थी भादर पद मास के सुकल पक्ष की स्रवन नक्षत्र वाली द्वादसी थी अविजीत महुर्त में भागवान का जन्म हुआ था सभी नक्षत्र और तारे भागवान के जन्म को मंगल में सूचित कर रहे थी परिक्षेत जिस तित्ही में भागवान का जन्म हुआ था उसे विजया द्वादसी कहते हैं जन्म के समय सूर्य आकास के मद्य भाग में इस्त थे भगबान के अवतार के समय संक ढोल म्रदंग डफ और नगाड आदी बाजी बजने लगी इन तरह तरह के बाजों और तुरयों की तुमल ध्वनी होने लगी अब सराइं प्रसन हुकार नाचने लगी स्रेश्ट गंदर्व गाने लगी मुनी देवता मनू पितर और अगनी स्तुति कने लगी सिद्ध विद्यादर किम पुरस किनर चारण यक्ष राक्ष स्पक्षी मुक्ष मुक्ष नाग गण और देवताओं के अनुचर नाशने गाने एवं भूरी भूरी प्रसंसा कननी लग तो वे अत्यंत आश्य चकित और परमानन्दित हो गई पिरजा पती कश्यप जी भी भागवान को अपनी योग माया से सरीर धारन किये हुए देग बिस्मित हो गई और कहने लगे जै हो जै हो परिक्षेत भागवान स्वयम अव्यक्त एवं चित सरूप हैं उनन जो परम कांत में आवुशन एवं आयोदों से युक्त वह सरीर ग्रहन किया था उसी सरीर से कश्यप और अज़ती के देखते देखते बामन ब्रह्मचारी का रूप धरन कर लिया ठीक वैसे ही जैसे नट अपना भेस बदल ले क्यों ना हो भागवान की लिला तो अद्बुद है ही भाग उनका उपनेयन संस्कार होने लगा तब गायत्री के अधिष्ट रात देवता स्वेम सविता ने उन्हें गायत्री का अपदेश किया देव गुरु ब्रस्पती जी ने यग्यो पवीत और कश्यप ने मेखला दी प्रत्वी ने कृष्ण मर्ग का चर्म बन के स्वामी चंद माजिने कमंडलू सब्त रिशियों ने कुस और सहस्वती ने रुद्राक्ष की माला समर्पित की इस रिती से जब बामन भगवान का उपनेयन संस्कार हुआ तब यक्षराज कुवेर ने उनको भिक्षा का पात्र और सती सिरो मड़ी जगजनी स्वेम भगवती उमाने भिक अत्यंद सोवाय मान हुए इसके बाद भगवान ने इस्तापित और प्रजलित अगनी का कुसों से परिसमूहन और परिस्तरन करके पूजा की और समिदाओं से हवन किया परिक्षित उसी समय भगवान ने सुना कि सब प्रकार की सामग्रियों से संपन यसस्वी वली भ्रग ब्रामबणों के आदिस अनुसार बहुत से असो मेग यग कर रहे हैं तब उन्होंने वहां के लिए यत्रा की भगवान समझ सक्तियों से युक्त हैं उनके चलने के समय उनके भार से प्रत्वी पग पग पर जुकने लगी नर्मदा नदी के उत्ता टट पर ब्रग कच्च नाम का एक बड़ा संदर इस्तान है वहीं बली के भ्रग बंसी रित्वेज स्रेश्ट यग का अनुस्टान करा रहे थे उन लोगों ने दूर से ही बामन भागवान को देखा तो उन्हें ऐसा जान पड़ा मानु साक्षात सूर्य देव का उदय हो रहू परिश्यत बामन भ पुत्र सुक्राचार आधी अपने सिस्यों के साथ इसी प्रकार अनिकों कल्पनाए कर रहे थे उसी समय हाथ में छत्र डंड और जल से भरा कमंड लो लिये वे बामन भगवान ने अस्व मेग यग के मंडप में प्रिविस किया वे कमर में मूझ की मेखला और गले में यग् मचारी बने हुए भगवान ने जब उनके यग्य मंडल में प्रिविस किया तब भ्रग वंसी ब्रामन उने देखकर अपने सिस्यों के साथ उनके तेसे प्रवावित एवं निस्प्रव हो गए बे सब के सब अगनियों के साथ उठ खड़े हुए और उन्होंने बामन का स्वागत सत्कार किया भगवान के लग रूप के अनुरूप सारे अंग छोटे छोटे बड़े ही मनुवर एवं दर्स निये थे उन्हें देखकर बली को बड़ा आनंद हुआ और उन्होंने बामन भगवान को एक उत्तम आशन दिया फिर स्वागत वानी से उनका अभिन अनों का धोवन परम मंगल में है उसे जीवों के सारे पापताप धुल जाते हैं स्वयम देवाद देव चंद्रमौली भगवान संकर ने अत्यंत भक्ति वाव से उसे अपने सिर पर धारन किया था आज वही चन्नाम्रत धर्म के मरमग्य राजा बली को प्राप्त हुआ उन आपकी क्या सेवा करूं और ऐसा जान पड़ता है कि बड़े बड़े ब्रह्मर्सियों की तपश्या ही स्वयम मुर्तिमान होकर मेरे सामने आई हैं आज आप मेरे घर पदारे इससे मेरे पितर तरप्त हो गए आज मेरा वंस पवित्र हो गया आज मेरा ये यग्य सपल हो गय ब्रह्मर्कुमार आपके पाउं पखारने से मेरे सारे पाप धुल गए और बिदी पुर्वक यग्य करने से अगनी में आहुती डालने से जो फल मिलता वो अनायास ही मिल गया आपके इन नन्ने नन्ने चर्णों और इनके धोबन से प्रत्वी पवित्र हो गई ब्रह्मर्कुमार ऐसा जान पड़ता है कि आप कुछ चाते हैं परम पूज ब्रह्म चारी जी आप जो चाते हों गाय सोना सामिक गरियों से सुसज़त घर पवित्र अन पीने की बस्तू बिभा के लिए ब्रह्मर्की कन्या संपत्तियों से भरी वे गाउं घोड़े हाती रत वे साब आप मुझसे मांग लीजिये अवस ही वे साब मुझसे मांग लीजिये बुल स्री मद भागबत महा प्राने की जाए बुल स्री किष्ण चंद्र भगवाने की जाए